Hey guys, welcome to my channel once again. आज मैं आपको बताने वाला हूँ Nvidia Canvas के बारे में, इसका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो टूल है वो कैसे वर्क करता है और इसको आप कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के बेसिस पे। और अगर आप बहुत अच्छा डिजिटल पेंटिंग नहीं भी बनाते हो, आपको बहुत थोड़ी बहुत स्केचिंग आती है, वो भी नहीं आती है तो भी चलेगा, क्योंकि इसके जो टूल्स हैं वो कुछ इस तरीके से बनाए हुए हैं। तो सबसे पहले आप चले जाओगे गूगल में और यहाँ पे जाने के बाद आप टाइप करोगे Nvidia Canvas डाउनलोड करने के लिए। Nvidia Canvas जैसे आप इसमें एंटर करोगे आपको फर्स्ट लिंक मिल जाएगा Nvidia का, जिसमें जाके आप क्लिक करोगे, कुछ सेकंड्स के वेट के बाद Nvidia का वेबसाइट खुल जाएगा और यहाँ पे ये आपको एक लिंक देगा, Nvidia Canvas use AI to turn simple brush stroke into realistic landscape images. बहुत सिंपल तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। सबसे पहले तो डाउनलोड बीटा में क्लिक करेंगे और इसके बाद आप इसे इंस्टॉल कर लोगे। इंस्टॉल करने के बाद आप इसे ओपन कर लोगे। मैंने इंस्टॉल करके रखा हुआ अपने सिस्टम में, मैं इसे ओपन करता हूँ। तो जब आप इसे ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे कई सारे ऑप्शन हैं। स्टैंडर्ड में जाके आप कंटिन्यू में क्लिक कर सकते हैं। ये बीटा वर्जन पे है। ओके, लेफ्ट साइड में हमारे पास एक स्क्रीन आ रही है और राइट साइड में एक स्क्रीन आ रही है, यानी कि स्क्रीन टू पार्ट में स्प्लिट है। ये फाइनल आउटकम के लिए है और ये यहाँ पे आप स्केच बनाओगे। काफ़ी सारे कैटेगरी एंड मटेरियल ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। जैसे अगर आप स्क्रीन को चेंज करना चाहते हो सिर्फ क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो मूड है, जो इन्वायरमेंट है, जो सीन है वो चेंज हो जाएगा कम्प्लीटली। जैसे मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो ये आ जा रहा है, मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो ये सेलेक्ट हो जा रहा है। और किसी एक को आप एक्टिव पहले तो कर लोगे, उसके बाद मटेरियल में जाएंगे। जैसे मान लो मुझे माउंटेन बनाना है, ठीक है, तो यहाँ पे जाके मुझे चेंज चेक करना पड़ेगा किसमें है। जैसे ये वाला है ना माउंटेन्स, इसमें जैसे मैंने क्लिक करा, इसके बाद मेरे पास ब्रश का स्ट्रोक आ जा रहा है और यहाँ पे जाके हम इसके पॉइंटर को चेंज भी कर सकते हैं। एक आप माउंटेन बना सकते हो माउस के बटन को होल्ड करके, और इसके पॉइंटर को आप ब्रैकेट को यूज़ करके, जो ब्रैकेट्स है ना बैक स्पेस के नीचे की तरफ, उन ब्रैकेट्स को यूज़ करके जो फोटोशॉप में ब्रश का स्ट्रोक होता है उसे इस्तेमाल करके इसको चेंज कर सकते हो। काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट फीचर हैं, मैं आपको बताने वाला हूँ इसका, स्किप मत कीजिएगा। जैसे ये वाला पार्ट मैंने बना दिया, अब मैं थोड़ा सा इसको और चेंज कर लेता हूँ। तो ये तो एक चीज़ हो गई कि मैंने डिसाइड करा कि मुझे एक चीज़ बनाना है। अब यहाँ पे कुछ और भी ऑप्शंस मिल जाएंगे। जैसे मान लो मुझे आ, कुछ स्नोफॉल टाइप का कुछ बनाना है, स्नोफॉल, ठीक है, तो मैं इस तरीके से बना सकता हूँ। तो क्लाउड का एक शेप जो है कहीं ना कहीं ले लेगा, जैसे आप देख सकते हो, है ना। तो इसको आप कितना ज़्यादा या कम रखना चाहते हो, अगर आपको सीन में कुछ और चेंज करना है, ये सारी चीज़ें आप लेयर पे बनाते हो। जैसे फोटोशॉप में हमारे पास लेयर होता है, कुछ उसी तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे आप इसको क्लिक करके मिनिमाइज मैक्सिमाइज भी कर सकते हो। इसके बाद जैसे यहाँ पे जा रहे हैं तो मड आ रहा है, यहाँ पे हमारे पास फॉग है, इसमें क्लाउड है, क्लाउड भी थोड़ा सा मैं इसको बना लूँगा हल्का सा। और यहाँ पे स्काई है, स्काई के लिए मैं यहाँ पे ड्रैग कर लूँगा तो स्काई बना हुआ है। थोड़ा सा मैं पहले वाले को हटा के यहाँ पे स्काई को हल्का सा चेंज कर लूँगा। वाटर वगैरह अगर बनाना या रिवर है तो चलो मैं रिवर बना लेता हूँ। अब मुझे यहाँ पे रिवर चाहिए, ठीक है, इस एरिया में। तो इसका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बड़ा अच्छे तरीके से देखो सेट कर रहा है। तो रिवर का मतलब सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ पानी की तरह वो भर दिया है ना, मतलब कि सीन में आप अच्छा खासा चेंजेस लेके आ सकते हो, बस थोड़ा थोड़ा सा आपको चेंज करना है। और अगर मान लो मैंने इसको थोड़ा सा उधर की तरफ कर दिया तो ये सीन भी देखो उसी तरीके से शिफ्ट हो जा रहा है कहीं ना कहीं। तो काफ़ी सारे डिज़ाइंस हम लोग बना सकते हैं, लैंडस्केप बना सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं अपने सीन के अकॉर्डिंग। जिस भी चीज़ को हम यूज़ करेंगे कुछ उस तरह का इफेक्ट्स जैसे हमें बैक साइड पे चाहिए तो हम इसको रख सकते हैं। ये सारी चीज़ें एक ही लेयर पे बन रही है। अगर हम ऐड लेयर पे क्लिक करेंगे तो एक न्यू लेयर आ जाएगा और इस पे अगर मान लो किसी चीज़ को मैं बना रहा हूँ, मान लो मैंने कुछ इस तरीके से एक बना दिया, ठीक है। अब इसे हम पीछे की तरफ भी लेके जा सकते हैं, जैसे कि सामने की तरफ तो रिवर था हमारा, तो मैं क्या कर रहा हूँ इसको उठा के नीचे की तरफ लेके जा रहा हूँ, ठीक है, या इसको ऊपर की तरफ लेके जा रहा है, तो ये उसी तरीके से देखो शिफ्ट हो जाएगा। तो किस चीज़ को कहाँ पे रखना है आपको, ये आपके ज़रूरत के हिसाब से आपको डिसाइड करना है। जैसे ये नीचे चला गया और यहाँ पे ग्रास वगैरह भी है, ठीक है, आप उसको ले सकते हो। जैसे मान लो यहाँ पे मैंने बना दिया, तो ये किस लेयर पे बना रही हूँ, नीचे वाले लेयर पे है तो वो दिख नहीं रहा, लेकिन ऊपर वाले लेयर पे आके हम अगर यहाँ पे बनाएंगे तो देखो यहाँ पे वो ग्रास को ऐड कर रहा है। अब ये जो सीन है ना, सीन के अकॉर्डिंग वो सेट कर रहा है, ऐसा नहीं होगा कि वो हरे हरे रंग का आ, मतलब घास डाल देगा। अगर मैंने क्लिक करा दूसरे सीन पे तो इंस्टेंटली ये चेंज हो जा रहा है मूड, पूरा का पूरा एनवायरनमेंट ही हमारा चेंज हो जा रहा है। नाइट का विजन हो गया है ना, और वेरिएशंस वगैरह आप इसमें लाने के लिए इसको यूज़ कर सकते हो। जैसे मान लो एक मैंने सेलेक्ट कर लिया और इसको मैं इधर की तरफ कर रहा हूँ, और ये आपके सिस्टम में आप डाउनलोड कर सकते हो। ऐसा नहीं कि आपको लाइव चलाना है, आप डायरेक्ट डाउनलोड कर लो, उसके बाद आप इसे अच्छे से यूज़ कर सकते हो। ये बीटा वर्जन के साथ है, आने वाले दिनों में नए फीचर्स और भी इसमें ज़्यादा ऐड हो जाएंगे। अब इसको बनाने के बाद अगर आपको ये सेव करना है, ठीक है, तो सेव करने के लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। और अगर आप इसे एक्सपोर्ट करना चाहते हो जेपीजी वगैरह पे, तो उसके लिए एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। एक्सपोर्ट में क्लिक करेंगे और जैसे मान लो मैं डेस्कटॉप पे जाके, है ना, मैं किसी नेम को डिफाइन कर दे रहा हूँ, इसमें क्लिक करेंगे, पीएसडी में आपको चाहिए, पीएनजी में चाहिए। पीएसडी का मतलब ये हुआ कि फोटोशॉप में फिर आप इसे लेके जा सकते हो, एडिट कर सकते हो। पीएनजी में करना है तो पीएनजी में भी एक्सपोर्ट कर लेंगे। और इसके बाद मैं डबल क्लिक करके इसे ओपन करता हूँ। देखो ये सीन हमारा रेडी हो गया जो हमने बनाया। तो काफ़ी आसानी से आप इन चीज़ों को मैनेज यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे कुछ और भी ऑप्शन है जैसे इरेजर। तो इरेजर से क्या हम करते हैं, जो चीज़ें पहले से बनी हुई है उसे हम इरेज करेंगे, और जब हम किसी चीज़ को इरेज करेंगे स्पेसिफिक लेयर पे जाके तो चीज़ें देखो हटती जाएंगी। तो एक तरीके से आप इसे समझ सकते हो कि आपके पास पेंट एंड ब्रश जो होता है ना डिफ़ॉल्ट, वो उसका एक नया वर्जन है, क्योंकि वहाँ पे तो हम सिर्फ ये बनाते थे, बट यहाँ पे क्या है कि उसी चीज़ का एक फाइनल आउटकम हमें मिल रहा है, जिसमें काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग चीज़ें जो है वो एक रियलिस्टिक व्यू के साथ हमें देखने को मिल रही है।
इसके बाद इसका जो रोटेशन है वो भी हम डिसाइड कर सकते हैं सिलेक्शन करने के बाद। Rotation left side clockwise, anti clockwise, zoom in zoom out का एक ऑप्शन है वो भी हम यूज़ कर सकते हैं, seventy percent zoom zoom out, ठीक है। और हम इसको इस तरीके से चेंज कर सकते हैं, सिंगल व्यू और फिर यहाँ पे डुअल व्यू और यहाँ पे इमेज व्यू यानी फाइनल आउटकम। तो जब भी एडिट कर रहे हो, जब क्रिएट कर रहे हो तो उस केस में आप डुअल को यूज़ करो, और अगर आपको पूरा सीन ही पहले उस पर फोकस करना है तो आप पहले मैप पे चले जाओ, और अगर आपको फाइनल आउटकम देखना है तो आप इस पे चले जाओ। अभी के लिए मैं ड्यूअल को ही यूज़ यहाँ पे करता हूँ। यहाँ पे न्यू फाइल का भी ऑप्शन आता है, जब हम इसमें क्लिक करेंगे तो ये पूछेगा कि आप इसे सेव करना चाहते हो, यस और नो। तो आप इसमें से अगर सेव करना चाहते हो तो कर दो, अभी के लिए मैं डिस्कार्ड चेंजेस कर रहा हूँ। और इसके बाद फिर से मैं यहाँ पे कंटिन्यू में जाके क्लिक कर रहा हूँ। तो जो भी सेटिंग के ऑप्शन है वो हमें यहाँ पे मिल जाते हैं। ऑल राइट, कुछ और भी ऑप्शन है जैसे लाइन वगैरह है या फिर ब्रश के पॉइंटर वगैरह को आप थोड़ा सा कस्टमाइज कर लो, यहाँ से चेंज कर लो। आई ड्रॉपर है, पिक करने का ऑप्शन है, आई ड्रॉपर, ठीक है। फिल करने का भी ऑप्शन होता है, फिल करने का ऑप्शन, जैसे हम क्लिक करें तो वो फिल हो जा रहा है। अगर मैं अभी इसका सिलेक्शन करके इसमें फिल कर दूँ तो देखो इसमें डिफरेंट तरह की चीज़ें हमारे पास आ जाएंगी। तो जिसमें हम क्लिक करते जा रहे हैं सिलेक्शन करके, और इसके साथ साथ हम वेरिएशन में भी जाके चेंजेस कर सकते हैं। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का काम होता है आपको एक रिजल्ट्स देना आपके कमांड के बेसिस पे। तो प्रॉम्प्ट हम यहाँ पे नहीं ऐड कर रहे हैं, हम बल्कि डायरेक्ट यहाँ पे ब्रशेस को इस्तेमाल कर रहे हैं। फ्यूचर में हो सकता है इसमें कुछ और नई चीज़ें अपडेट में आ जाए, कुछ एडवांस वर्जन हमें देखने को मिल जाए जिसमें आ, कुछ नई और इंटरेस्टिंग चीज़ें भी हमारे पास निकल के कहीं ना कहीं आएगी। देखते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के काफ़ी सारे वीडियोस आपको देखने को मिले होंगे, हो सकता है कुछ चीज़ें आपको डाउटफुल लगी होंगी, तो नीचे कमेंट करके बताइए कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड या फिर आप ग्राफिक डिजाइनिंग या फिर डिजिटल पेंटिंग से रिलेटेड या फिर इमेज जनरेट करने से रिलेटेड अगर आप वीडियोस चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके मुझे बताइए। लाइक करें, शेयर करें इस वीडियो को, एंड पहली बार चैनल पे हैं गाइस तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरह के वीडियोस को पाने के लिए। हमारे प्लेलिस्ट पे आप ऐसे और भी वीडियोस को देख सकते हैं। So that's all for this video guys, उम्मीद करता हूँ पसंद आया होगा। Bye, take care, thank you.